आयुर्वेद समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो अमूमन लोग चाय बनाने के बाद चाय की पत्ती को कुड़ा समझ कर फैंक देते हैं पर क्या आप जानते हैं किस इस्तिमाल की हुई चाय की पत्ती को अगर आप फिर से उप्योग में लाएंगे तो आपको कितना फायदा मिलेगा दोस्तो इसमें इतने सारे गुंचे पे होते हैं जो शरीर के लिए बेहत फायदेबंद होते हैं वहीं कुछ ऐसे काम भी हैं जो बची हुई चाय पत्ती से आसान हो जाते हैं दोस्तो इससे आपकी चाय भी स्वाद वाली बनेगी, कहीं आप सोच रहे हों कि एक बार चाय बनने के बाद चाय में वो स्वाद नहीं आएगा, दोस्तो वो ही स्वाद आएगा, इसलिए आप चाय पत्ती को धूप में सुखा कर दुबारा उप्योगला सकती हैं, आप चाय चाय पत्ती का इस्तिमाल छोले को स्वादिष्ट बनाने में भी कर सकते हैं, इसके लिए चाय की पत्ती को पानी में डाल लें और उस पानी को उबाल कर उसमें थोड़ी सी मात्रा में कावुली चने डाल दें, इससे छोले का रंग आकरशक दिखेगा और खुशबू भी अ आप्त कर सकते हैं, इससे डिब्बे आपके अच्छी तरह साफ हो जाएंगे, किचिन में या घर्व के जिस कोने में बहुत ज्यादा मक्या हों, वहां बची हुई चाय पत्ती को दो कर साफ कर लें, फिर उसे उस जगे पर रगड दें, देखिए कि मक्यां कैसे भागती हैं बची चाय पत्ती का इस्तेमाल वालों में चमक और दमक लाने के लिए कर सकते हैं, ये बहुत फाइदिमंद होती हैं, चाय पत्ती का पानी एक तरह से प्राकर्तिक कंडिशनर की तरह काम करता है, चाय बनाने के बाद बची हुई पत्ती को धो लें, फिर उसे दोबारा से गरम पानी में उबाल लें, इसे चान लें और पानी को धंडा करने के बाद बालों को साफ कर लें, चाय की पत्ती का एक फाइदा ये भी है कि आप इसका इस्तेमाल लगडी के फरनीचर को चमक दार बनाने के लिए कर सकते हैं, बची हुई चाय पत्ती को दोबारा से गरम पानी में उबाल लें, फिर उसे ठंडा कर एक स्प्रे बोटल में भर कर फरनीचर की आप सफाई कर सकते हैं और आपका फरनीचर इससे चमक उठेगा, चाय की पत्ती का इस्तेमाल खाद के रूप में किया जा सकता है, गमले में पौधे को समय समय पर खाद की जरुरत होती ह ऐसे में बची हुए चाय की पत्ती को आप साफ कर लें और उसे गमले में डाल दें, इससे आपके पौधे स्वस्त रहेंगे चाय की पत्ती में एंटियोक्सिडेंट पाए जाते हैं, चोट या किसी जखम पर चाय की पत्ती का लेप लगाने से खून बेना बंद हो जाता है, उबली होई चाय पत्ती को अच्छी तरह से दोलें, इसे पीस कर चोट पर लगाने से घाप जल्दी भर जाएगा दोस्तो, आयरवेद समाधान जीवन जीने की एक पत्ती है, जिसमें बताये गए इन उसके वैद्यों की राय के मताबिक होते हैं, जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेर कीजिए आयरवेद समाधान, क्योंकि आयरवेद समाधान है, खरोग कर न प्रवाइदान.